सो गाइस आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं Samsung Galaxy A14 5G device के अंदर आप जो है Smart Call Setting का यूज कैसे कर सकते हैं। You know आपको पता होगा by default settings smart call का इसके अंदर नहीं आता, लेकिन हम यूज करेंगे एक थर्ड पार्टी ऐप्स का, जिसमें हमें Smart Call के ऑप्शंस मिलते हैं जो हम एक्चुअल में Smart Call Setting के अंदर यूज करते हैं। तो अभी हमें एंड तक देखते रहो, मैं आपको बताता हूँ कैसे यूज करना है इस ऐप का, जिससे हम अपने फोन के अंदर आसानी से Smart Call लगा सकें। गाइज Smart Call ऐप का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले तो डाउनलोड करना होगा राइज टू आंसर ए वाला एप्लीकेशन, और ये सैमसंग, एम आई, ओप्पो, वीवो सब में वर्क करता है, तो don't worry, आप कोई भी फोन यूज करो सब में इस्तेमाल कर सकते हो। You know इसको ओपन करिए। ओपन करने पे इसका यूज इंटरफेस काफी इजी टू यूज होता है और आसानी से कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ पर फोन कॉल परमिशन मांग रहा है, एक बार हम इसको अलाउ करेंगे, क्योंकि देखो जो भी इनकमिंग कॉल या आउटगोइंग कॉल हम करते हैं उस पर ही स्मार्ट, Smart Call का यूज हम करेंगे, तो इसलिए इनकमिंग कॉल जब भी आती है तो वहां पर स्मार्ट आंसर जैसे ऑप्शन हमें देखने को मिलते हैं, इसलिए परमिशन उसको दे देना। अब यहाँ पर पहला ऑप्शन मिलता है answer by holding your phone to your ear. अगर अपने कान के पास ले जाके अपने फोन को बस होल्ड करोगे ऑलमोस्ट टू या थ्री फाइव सेकंड तक, तो आपकी जो कॉल होगी इनकमिंग वो इजीली जो है आंसर मोड में चली जाएगी, that means received हो जाएगी। तो ये बढ़िया फीचर है, एक Smart Call Setting है जो बाय डिफॉल्ट आपको मिलता है, वो एप्लीकेशंस के अंदर भी आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर एक और स्मार्ट वाला ऑप्शन है, आंसर एट एनी एंगल वाला ऑप्शन है, इसको आप अगर ऑन कर देते तो किसी भी एंगल से, मींस कि उल्टा सीधा फोन कैसे भी करके अपने ईयर के, ईयर के पास ले जाते हो और होल्ड करते हो तो आपकी जो कॉल है रिसीव हो जाती है। और गाइस इसमें एक और ऑप्शन दिया गया है disliking putting your phone screen down first का। अगर आपने हैंग अप करना अपने फोन को तो नो डाउट आप इसको ऑन करके स्क्रीन को नीचे खींचेंगे तो आपका फोन जो है डिसलाइंग इजीली हो जाएगा। लेकिन कंडीशन ये है कि जब आप इसको ऑन करेंगे तो आप आंसर एट एनी एंगल वाला जो ऑप्शन होता है ऑटोमेटिक वो बंद हो जाता है, इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा आप इसको चालू कर लें and power button end call settings अपने अंदर चालू कर लें अगर आपको डिसलाइंग करना है फोन को। तो इससे दो कंडीशन में दो ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हो अपने फोन में। और गाइज नीचे है, अगर इनकमिंग कॉल पर बीप वगैरह लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, ऑन करिए बस ऑप्शंस को, ऐसे वाइब्रेशन भी लगा सकते हैं इसके अंदर। तो इसमें आपको इस तरह से Smart Call लगाने का फीचर मिलता है। सो I hope कि आप समझे होंगे Smart Call एप्लीकेशंस यूज कैसे करना है। एंड गाइज कोई कंफ्यूजन और होती है इसके रिगार्डिंग कमेंट सेक्शन नीचे है, आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर Instagram पर आ सकते हैं, हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।